जैसे आपके पास तारकिक मन है वैसे ही एक और मन है जो बिल्कुल अलग है इससे आप टेलीपेथी और टेलीकाइनेसिस कर सकते हैं ये दिव्विमनस है उस थिती में इसे विकसित करना बहुत आसान है पर इससे भारी परेशानी भी होती है देखे आपका शरीर या जिसे आप मैं कहते हैं ये कई चरणों में खुद को विकसित करता है योग में ये विकास के साथ चरण माने जाते हैं ये कहें तो मनुष्य के साथ अलग-अलग शरीर है साथ अलग-अलग शरीर यानि वाकई साथ अलग-अलग शरीर नहीं है ये मनु दुश्री के विकास के साथ अलग-अलग चरण है। पैदा होने के बाद, साथ साल की उम्र तक सिर्फ भातिक शरीर बढ़ता है। ये बाहरी शरीर या स्थूल शरीर है। साथ से चौदा साल की उम्र तक व्यक्ति के भाव शरीर का यानि उसका भावनात्मक विकास होता है। चौदा से किस साल तक अगले साथ सालं तक मानसिक शरीर यानि व्यक्ति की बुद्धी विक्सित होती है। जब बुद्धी विक्सत होती है, तब चीजें सीखने में रुची आती है। पराम तोर पर आज आधनिक समाज शरीर की बस इन तीन अवस्थाओं बाहरी, भावनात्मक और मानसिक शरीर तक ही सीमित है। हम उसे आगे विकास नहीं चाहते हैं। अगले साथ साल दिव्य मनस के लिए हैं। जैसे तार्किक मन होता है, वैसे एक और मन होता है, जो बिलकुल अलग है। योग में हम विकास के इस चौते चरण से बचते हैं, क्विकास के बाद व्यक्ति चमतकारी हो जाता है, उसके आसपास कई चमतकार होने लगते हैं. यहां की चीज़ें वहां हो सकती हैं, वहां की यहां, कहीं और की बातें आप जान जाएंगे ऐसी चीज़े होंगे योग में लोगों को दिव्य मनस तक पहुँचने नहीं दिया जाता है क्योंकि ये है तो मन ही दिव्य है यानि ये उस मन से कहीं बड़ा है जिसे हम जानते हैं ये एक शांदार पहमाने का मन है इस मन में प्रवेश करने के बा आप काफी कुछ जानते हैं सब कुछ नहीं पर दूसरे लोगों के मुकाबले आप चमतकारी हो जाते हैं ऐसा होने के बाद लोग आम तोर पर अगले इस तर तक विकास नहीं कर पातें ज्यादातर लोग इतने परिपकों नहीं होते वे इसे दूर रखकर आगे नहीं बढ़ पाते वे इसी में उलच जाते हैं ये एक मानसिक स्थिती ही है तब वे टेली पैथी और टेली काइनेसिस कर सकते हैं ये सब चीजें दिव्य मनस हैं 21 से 28 तक ये विकास आसानी से हो सकता है ये एक प्राकर्तिक प्रक्रिया है उस उम्र में ये विकास बहुत आसान होता है पर जो लोग आध्यात्मिक पथ पर हैं उन्हें इसकी तलाश कभी नहीं करनी चाहिए क्योंकि तब आपके पास बस एक उचे स्थर का मन होगा वैसे ही मन भ्रहम में डालता है उचा मन गहरे ब्रहम में डालेगा ये आपको निचले मन से कहीं अधिक गहरे तरीके से उलजाएगा तो हमें से दूरी रखते हैं दिव्य मनस से जुड़ने के बाद कोई भी परमतत्व नहीं खोजेगा क्योंकि ये इतना विशाल, इतना चमतकारी है ऐसा लगेगा भगवान मिल गए आपको कुछ और नहीं चाहिए होगा ऐसी भावनाएं पैदा होंगे पर इससे भारी दुख भी पैदा होता है आम तोर पर दिव्य मनस में जाने वाला व्यक्ति जीवन के 47-47 वर्ष के बाद बहुत दुख जहिलता है योग के मार्ग पर हम कुछ चीजों को दर किनार करके हमेशा शूनिता, पूर्ण, विसरजन की कोशिश करते हैं क्योंकि उसके बिना काम नहीं चलता आध्यात्म को एक विज्ञान मानने के बाद हम आध्यात्मिक मार्ग में मनवरंजन नहीं ढूंडते हर छोटी से छोटी चीज को हम बस एक कदम मानते हैं जो हमें बड़ी चीज की देशा में ले जाएगा हम उसे कभी भी मनवरंजन मान कर उसके पिछे दिवाने नहीं होते ये बहुत जाधा जरूरी है ध्यान में लोग थोड़ा सा अनुभव पाकर रुमान्चित हो जाते हैं और दो महिने में वो फिर नीचे आ जाते हैं ऐसा बार-बार हो रहा है क्योंकि आपका मनवरंजन होता है इन चीजों से अपना मनवरंजन न करें चाहें जो भी हो हमारा काम है लक्ष तक पहुचना जब कोई व्यक्तिया अध्यात्मिक मार्ग चुन लेता है तो उसके बैठने, खड़े होने, खाने, बोलने, सोचने और जीने का तरीका सब कुछ अध्यात्मिक हो जाना चाहिए हमें हमारे जीवन के हर पहलू को योग की प्रक्रिया और विकास की प्रक्रिया बनाना होगा इस सार्ग मंडल में मानव शरीर सबसे उंची मशीन है सिस्टम के 114 चक्रों में हल चल लाई जा सकती है इसे एक विशेश तरीके से विवस्थित करके आप बिलकुल दिव्य बन सकते हैं हम लोगों को दिव्य मनस में नहीं जाने देते इस मन में प्रवेश करने के बाद आप सब कुछ जान जाते हैं यह आपके जीवन की हर चीज से ज्यादा अकरशक है सभी साथ अलग अलग चक्र आपके पैरों में हैं इसकी एक पूरी टेकनोलोजी है कि कैसे पैरों को पकड़ें वर्षों साधना करके आपको जो नहीं मिल सकता वो एक पल में मिल सकता है आपका नर्वस सिस्टम ये बता सकता है कि ये भूल कितना पुराना है हर पल आप पूरी तरह उस आयान के साथ है जो हर चीज का आधार है कि ये बता सकता है